Hello everyone, welcome back to Techno Rajasthan. तो दोस्तों, आप सभी के लिए राजस्थान विद्युत विभाग भर्ती 2021 को लेकर महत्वपूर्ण सूचना लेकर आया हूं, जिसका आप सभी काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे। तो फाइनली आप सभी का इंतजार खत्म हो चुका है। जो आपकी विद्युत विभाग के अंदर तेईस पदों पर वैकेंसी निकली थी, तो इन्हीं के फॉर्म रीओपन को लेकर जो विद्युत विभाग की तरफ से ऑफिशियल प्रेस नोट जारी हो चुका है। और आपके काफ़ी सारे सवाल थे कि जो सभी अभ्यर्थी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, फीस मिलेगी या नहीं मिलेगी दोबारा, सभी इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर जानकारी हो चुकी है। ठीक है, और आपको बता दूं कि सिर्फ ईडब्ल्यूएस वाले ही नहीं, सभी कैटेगरी वाले जिसमें जनरल, एससी, एससी, जो एससी, एसटी, ओबीसी, सभी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने पहले फॉर्म नहीं भरा था। ठीक है, तो हम देख लेते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन, और ये नोटिफिकेशन आपको हमारी website Techno Rajasthan dot in पर भी मिल जाएगा। और एजुकेशन अपडेट्स के लिए आप हमारे Telegram channel Techno Rajasthan official को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर भी आपको ये पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। तो हम देख लेते हैं जो विद्युत विभाग की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो रखा है। आप सभी देख सकते हैं ये ओरिजिनल है नीचे वाला, और ऊपर वाले को मैं थोड़ा क्लियर करके बता रहा हूँ। ठीक है, तो हम देख लेते हैं जो राजस्थान विद्युत विभाग उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से आज की डेट के अंदर ये जारी हो रखा है, जिसमें बता रखा है आर्थिक पिछड़ा वर्ग के नियमों में संशोधन के कारण विद्युत निगमों में सीधी भर्ती हेतु आवेदन प्रक्रिया के लिए संशोधित विज्ञप्ति शीघ्र जारी की जाएगी। ठीक है, और आज की डेट के अंदर 18 मई 2021 के दिन ये ऑफिशियल प्रेस नोट जारी हो रखा है, आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो क्या इसमें जानकारी दे रखी है तो हम पूरी डिटेल्स में पढ़ लेते हैं। राजस्थान के पांचों विद्युत निगमों के अंदर सहायक अभियंता, कनिष्ठ अभियंता, जिसमें आपका assistant engineer, junior engineer and जो जूनियर केमिस्ट की पोस्ट है, अकाउंट्स ऑफिसर की है, ठीक है, एंड जो कार्मिक अधिकारी की है, सूचना सहायक यानी इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट के एक हज़ार पिचहत्तर पदों पर, जिनके लिए ऑनलाइन आवेदन तेईस व चौबीस फरवरी 2021 को विज्ञापन जारी किया गया था एंड जो 16 मार्च तक इसके ऑनलाइन फॉर्म्स भरवाए गए थे। ठीक है, तो ये तो एक हज़ार पिचहत्तर पदों के लिए, एंड साथ ही में जो आपकी और कनिष्ठ विधि अधिकारी, कनिष्ठ लेखाकार, जूनियर अकाउंटेंट, जूनियर असिस्टेंट के बारह सौ पचानवे पदों के लिए भी विज्ञापन जारी किया गया था एंड 2 मार्च से लेकर 22 मार्च तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। ठीक है, लेकिन जो राज्य सरकार द्वारा आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को आयु एवं फीस में अन्य आरक्षित वर्गों के समान सीधी भर्ती में छूट देने का निर्णय लिया गया, तो उसके अनुरूप राज्य के पांचों विद्युत निगमों में अपने नियमों में आवश्यक संशोधन किए गए थे। ठीक है, तो ये जानकारी आप सभी को पहले से ही पता है कि जो ईडब्ल्यूएस को छूट भी दी गई थी एज के अंदर एंड जो फीस के अंदर भी छूट दी गई थी। ठीक है, जो दूसरी कैटेगरी के अंदर है वही ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगा। ठीक है, प्रमुख शासन सचिव है जो ऊर्जा विभाग के श्री दिनेश कुमार ने बताया बताया कि आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को आयु एवं फीस में उक्त छूट का लाभ प्रदान करने हेतु पांचों विद्युत निगमों में सीधी भर्ती के तेईस सौ सत्तर पदों पर, ठीक है, टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों मिलाकर तेईस सौ सत्तर यानी दो हज़ार तीन सौ सत्तर पदों पर वैकेंसी निकली थी। तो इसके लिए संशोधित विज्ञप्ति जारी की जाएगी। तो आज ये नोटिस जारी हो चुका है, चार से पाँच दिनों के भीतर ही जो इसके संशोधित विज्ञप्ति जारी हो जाएगी एंड फिर से इसके लिए फॉर्म रीओपन हो जाएँगे। ठीक है ईडब्ल्यूएस के साथ ही जो आरक्षित व अनारक्षित वर्ग, ठीक है, जो आरक्षित वर्ग जैसे ईडब्ल्यूएस हो गया S C S T P W D O B C एवं अनारक्षित वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने पहले आवेदन नहीं किया था। ठीक है तो जिन्होंने पहले आवेदन नहीं किया था वो भी आवेदन कर सकते हैं अथवा आवेदन कर फीस जमा नहीं कराई है अब आवेदन कर सकेंगे। जिन्होंने पहले फीस जमा नहीं करवाई थी वो भी फिर से आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, तथापि ऐसे समस्त अभ्यर्थियों जिन्होंने पूर्व में सफलतापूर्वक आवेदन कर दिया है तथा साथ ही साथ फीस भी जमा करवा दी थी। ठीक है, जो पहले ईडब्ल्यूएस की फीस ज़्यादा थी तो अगर उन्होंने ज़्यादा फीस जमा कराई है तो उनके अकाउंट के अंदर ऑटोमेटिकली फीस वापस रिफंड हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग की जो ईडब्ल्यूएस के ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने निर्धारित फीस के अनुसार अधिक फीस जमा कराई है को नवीन दर की तुलना में अधिक भुगतान की गई राशि स्वतः ही लौटा दी जाएगी। इसके लिए उन्हें किसी प्रकार का ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। एंड जो प्रमुख शासन सचिव ने ये भी बताया बताया कि कोरोना महामारी के मद्देनजर लिए गए एक अन्य महत्वपूर्ण निर्णय के अनुसार उक्त सभी पदों हेतु अब परीक्षा केंद्र केवल राजस्थान में ही रखे जाएँगे। जो हम सभी अभ्यर्थियों की डिमांड थी कि जो एग्जाम सेंटर अपने राजस्थान के अंदर ही होने चाहिए, तो राजस्थान के अंदर ही आपके एग्जाम होंगे। दिल्ली, मुंबई, हरियाणा आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कोविड भी ज़्यादा फैल रहा है और अभी एग्ज़ाम होने में दो से तीन महीने का टाइम और लगेगा, क्योंकि जब तक कोविड की सिचुएशन सही नहीं हो जाती तब तक एग्ज़ाम होना मुश्किल है। ठीक है, तो आप और भी यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि एग्ज़ाम जो राजस्थान के अंदर ही होंगे एंड पूर्व में प्राप्त आवेदन पत्रों के सभी अभ्यर्थियों से परीक्षा केंद्र हेतु अनिवार्य रूप से शहरों के विकल्प ही लिए गए थे, अतः उन्हें इस बाबत पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, जो आपने पहले अगर आउट ऑफ राजस्थान सेलेक्ट जो सेंटर एग्जाम सेंटर सेलेक्ट किया है तो आपको फिर से नया फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। डिपार्टमेंट वाले खुद ही राजस्थान के अंदर आपका सेंटर आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, तो आप सभी ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं और आपको ये हमारी website Techno Rajasthan dot in पर भी मिल जाएगा। ठीक दोस्तों, तो आप सभी ये देख लीजिएगा, आपको ये जानकारी देनी थी जो राजस्थान विद्युत विभाग भर्ती के फॉर्म रीओपन होने को लेकर आज की डेट के अंदर नोटिफिकेशन जारी हो रखा है। ठीक है, तो जल्दी इसके फॉर्म रीओपन हो जाएँगे, चार से पाँच दिनों के अंदर जो संशोधित विज्ञप्ति भी जारी हो जाएगी, फिर ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएँगे। और जो महत्वपूर्ण बात थी मैं आप सभी को बता दिया हूँ कि जो आपको जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया है उन्हें फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है एंड जिन जो दूसरी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ ई डब्ल्यू एस वालों के लिए जो रूल्स चेंज हुआ है तो सिर्फ ई डब्ल्यू एस वाले ही भरेंगे, दूसरे वर्ग के अभ्यर्थी भी इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो आप सभी ये नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, Techno Rajasthan डॉट इन पर आपको ये जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, और जिन्होंने ज़्यादा फीस भरी है उनकी फ़ीस वापस रिफंड हो जाएगी। ठीक दोस्तों, तो आपको ये जानकारी देनी थी और आपका कोई भी सवाल या सुझाव तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड जो एग्ज़ाम सेंटर भी इस बार आपके राजस्थान के अंदर ही रहेंगे, राजस्थान से बाहर एग्ज़ाम सेंटर नहीं रहेंगे। ठीक है, तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, आप सभी देख लीजिएगा। और जो भी इस नोटिस के अंदर महत्वपूर्ण जानकारी दी मैंने आपको बता दी है। और अगर आपको ये नोटिफिकेशन पढ़ना है तो आपको हमारी website Techno Rajasthan dot in पर मिल जाएगी। टोटल आपके 2370 पदों पर वैकेंसी निकली है, तो ये जानकारी अपने सभी साथियों के साथ शेयर कर दीजिएगा जो इनके लिए एलिजिबल है। और क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी। एज लिमिट न्यूनतम 18 वर्ष है, अधिकतम 42 वर्ष है। एंड बाकी जो कैटेगरी वाइज रूल्स के अनुसार आपको छूट भी मिल जाएगी। ठीक है, और एक बार एजुकेशन क्वालिफिकेशन शॉर्ट में मैं बता देता हूँ आपको। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो असिस्टेंट इंजीनियर के अंदर बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, जूनियर इंजीनियर के अंदर भी सिर्फ बीटेक वाले हैं। ठीक है, एंड जो जूनियर अकाउंटेंट के अंदर जिनके भी पास कॉमर्स की डिग्री है वो अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी के अंदर बारहवीं पास ही है और साथ ही में आपके पास कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए। एंड इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट के अंदर बीटेक इन सीएस या फिर बीसीए या बीएससी इन कंप्यूटर साइंस के अंदर आपके पास है, तो आप जो आईए यानी इंफॉर्मेटिक्स असिस्टेंट सूचना सहायक के अंदर अप्लाई कर सकता है। एंड जो स्टेनोग्राफर के अंदर ग्रेजुएशन विद कंप्यूटर कोर्स के साथ आपके पास होना चाहिए। एंड जूनियर केमिस्ट्री के अंदर जो डिग्री इन साइंस यानी जिन्होंने एमएससी कर रखा है, बीएससी कर रखा है। एंड सीनियर ऑफिसर के अंदर पोस्ट ग्रेजुएट विथ आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। एंड जो असिस्टेंट ऑफिसर के अंदर भी पोस्ट ग्रेजुएट है, अकाउंट्स ऑफिसर के अंदर बी कॉम एम कॉम है। एंड जूनियर लीगल ऑफिसर के अंदर एलएलबी वाले अप्लाई कर सकता है। और फुल नोटिफिकेशन की लिंक आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी, तो आप सभी देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच. और आप सभी अपना व अपने परिवार का कोविड से ध्यान रखिए, अभी ज़्यादा ही फैल रहा है। और जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है वो वैक्सीन ज़रूर लगवा ले। लोगों की अफवाहों में नहीं आए कि वैक्सीन से जान चली जाती है, सब कुछ कुछ नहीं होता, सिर्फ नॉर्मल आपको इंजेक्शन लगेगा। ठीक है, तो आप सभी अपनी कोविड से सावधानियां रखिए। Thank you so much and best of luck.